चौधरी rakesh tikait जिंदाबाद, चौधरी नरेश टिकैत जिंदाबाद, चौधरी rakesh tikait जिंदाबाद, चौधरी नरेश टिकैत जिंदाबाद।
पीएम मोदी ने प्रकाश पर्व के मौके पर आखिरकार किसानों की मांग मान ली। केंद्र सरकार ने तीनों नए कृषि कानून वापस लेने का फैसला किया। देश के नाम अपने संबोधन में प्रधानमंत्री मोदी ने यह बड़ा ऐलान किया। पीएम मोदी ने कहा कि राज्य सरकार तीनों कृषि कानूनों को नेक नीयत के साथ लाई थी, लेकिन ये बात हम किसानों को समझा नहीं पाए। इस ऐलान के बाद ही दिल्ली बॉर्डर पर किसानों ने जश्न शुरू कर दिया है। हालांकि किसानों ने कहा कि बॉर्डर खाली होगा या नहीं, इस पर निर्णय संयुक्त kisan morcha लेगा।
ये जीत है देश के उन शहीदों की, उन किसानों की जिन्होंने ये शहादत देकर के इस आंदोलन को आगे बढ़ाया। ये जीत है उन मजदूरों की जो हमेशा इस आंदोलन में लगे रहे। ये जीत है उस मीडिया की जिसने लगातार इस आंदोलन को कवरेज दिया। ये जीत है उन आंदोलनकारियों की जो अहिंसा के रास्ते पर चलते हुए इसको आगे बढ़ाया। इस सब की जीत है कि हमने पूरी तरीका से इस देश की सरकार के बीच में अपने दुख को, अपने दर्द को उनके अंदर पहुंचा दिया।
बॉर्डर खाली होगा।
किसान संयुक्त मोर्चा आदरणीय टिकैत साहब बैठ करके इसमें डिसीजन लेंगे। हमारी दो मांग थी, कानून वापसी और एम एस पी पर कानून। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने आज कुछ बोला है और सरकार की तरफ से जो भी कुछ होगा बैठ करके बातचीत होंगी। कुछ मुद्दे ऐसे हैं कि जो आंदोलन के दौरान हमारे किसान भाइयों पर कुछ मुकदमे दर्ज हो गए थे, उनको भी लेकर के सरकार से पूछना है। लगातार हम दोबारा तो आंदोलन करने के लिए यहाँ पर आएंगे नहीं, तो सारी चीज पर बैठकर चर्चा होगी, उसी के बाद कोई आगे का निर्णय होगा।
गौरतलब है कि दिल्ली के बॉर्डर्स पर किसान तीनों कृषि कानूनों के खिलाफ बीते चौदह महीने से आंदोलन कर रहे थे। अब सरकार के इस फैसले के बाद किसानों में खुशी है। हालांकि किसान नेता rakesh tikait ने कहा है कि हम तुरंत आंदोलन वापस नहीं लेंगे, बल्कि इन्हें संसद में वापस लेने का इंतजार करेंगे। Punjab Kesari टीवी के लिए गाजियाबाद से संजय मित्तल की रिपोर्ट।
किसान यूनियन जिंदाबाद, भारतीय किसान यूनियन जिंदाबाद, जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, बाबा टिकैत अमर रहे, बाबा टिकैत अमर रहे, भारतीय किसान यूनियन जिंदाबाद, चौधरी rakesh tikait जिंदाबाद, चौधरी नरेश टिकैत जिंदाबाद, चौधरी rakesh tikait जिंदाबाद, चौधरी नरेश टिकैत जिंदाबाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।